Hello everyone, तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे। दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सबका welcome करता हूं एक और नए व्लॉग में। तो फ्रेंड्स, वृंदावन वाला टूर अपना ख़त्म हो गया और आज दोस्तों हम कवर करेंगे Taj Mahal और आगरा फोर्ट, दोनों के अलग अलग व्लॉग बनाऊंगा मैं। अभी मैं जा रहा हूं दोस्तों Taj Mahal. वैसे मैंने सोचा था कि मॉर्निंग छः बजे तक मैं चला जाऊंगा, लेकिन अब सात बज चुके हैं, मैं थोड़ा लेट हो गया हूँ। बाकी दोस्तों Taj Mahal का तो आप सबको पता ही है, लेकिन फिर भी मैं वहाँ जाके आपसे सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा कि टिकट प्राइसेस वगैरह कितने क्या है, टाइमिंग क्या है, और थोड़े से फैक्ट्स भी शेयर करूंगा मैं उस जगह। चलिए दोस्तों फिर बिना देरी करते हुए फटाफट पहुंचते हैं Taj Mahal और ये वाला ब्लॉग फिर वहीं से कंटिन्यू करते हैं। जी दोस्तों, तो मैं पहुंच चुका हूं बिल्कुल Taj Mahal के पास और मैं वेस्ट गेट की तरफ से एंट्री करने वाला हूं। वैसे Taj Mahal में एंट्री करने के लिए तीन गेट है, लेकिन हम वेस्ट गेट से जाएंगे। दोस्तों Taj Mahal के अंदर भी कोई भी मतलब ट्राइपॉड वगैरह अलाउड नहीं है, तो मैं बस फ़ोन लेके निकल पड़ा हूँ और कोई बैग भी नहीं लेके आया क्योंकि मुझे टाइम बचाना था। तो टाइम बचाने के लिए मैंने टिकट भी रात को ऑनलाइन ही बुक कर ली थी, जो कि मुझे पड़ी दो सौ पैंतालीस रुपये की। वैसे अगर आपको सिर्फ Taj Mahal घूमना है तो आपको पैंतालीस या पचास रुपये की पड़ेगी, ऑनलाइन फोर्टी फाइव की है, यहाँ जाके I think पचास की पड़ती है। दोस्तों फिर आप कंपाउंड एरिया में ही घूम पाओगे, पचास वाली टिकट पे ऊपर नहीं जा पाओगे। तो मुझे तो पूरा कवर करना था, इसलिए मेरे दो सौ पैंतालीस रुपये लगे टिकट के। आप भी ऑनलाइन बुक कर सकते हैं एक दिन पहले। वैसे एक बात है दोस्तों, मॉर्निंग के टाइम पे ना ठंड बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, और पास में यहाँ पे यमुना नदी भी है ना, तो ठंड ज़्यादा लगती है यहाँ पे। चलिए दोस्तों फिर मैं जब तक गेट तक पहुँचता हूँ, आप तब तक मेरे चैनल को करो सब्सक्राइब और बाकी की बातें हम वहाँ जाके कंटिन्यू करते हैं। जी दोस्तों, तो ये देखिए यहाँ पे है टिकट काउंटर Taj Mahal का। यहाँ पे भी दोस्तों पचास रुपये की टिकट है अगर आपने वैसे घूमना है तो, और अगर आपने मौसोलियम भी देखना है तो दो सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, यानी कि दो सौ पचास रुपये की पड़ेगी। आप वहाँ से स्कैन एंड पे ऑप्शन भी कर सकते हैं। वैसे आज टिकट काउंटर पर इतना रश नहीं है। और सामने से होगी दोस्तों एंट्री Taj Mahal की, और सूरज भी देखिए थोड़ा थोड़ा चढ़ चुका है अब। ये वो सारी चीज़ें हैं जो आप अंदर लेके नहीं जा सकते, जैसे कि ईटेबल्स, टॉयज, स्मोकिंग वगैरह की कोई चीज़, वेपन्स, हेलमेट, बैग वगैरह, टॉर्च वगैरह। अगर आप बैग वगैरह लेके आ रहे हैं तो आपको जमा करवाने पड़ेंगे लॉकर रूम में। और इधर से दोस्तों होगी अब हमारी एंट्री Taj Mahal के लिए। ऑनलाइन टिकट है मेरी, तो स्कैन करके हम सीधा अंदर चले जाएंगे। वैसे आज इतना रश नहीं है। अब हम एंटर कर चुके हैं Taj Mahal के अंदर और ये है वेस्ट गेट। और वैसे दोस्तों अंदर आने के लिए चेकिंग बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, मतलब ऐसा लगता है एयरपोर्ट वाली चेकिंग हो रही है, जहाँ पे पूरा हाथ डाल डाल के देखते हैं जेबों में। तो ऐसी कोई भी चीज़ लेके ना आए जिससे आपको परेशानी हो। और वो देखिए यहाँ पे सनराइज़ हो रहा है दोस्तों, और ये देखिए ये है वेस्ट गेट की तरफ से एंट्री Taj Mahal की, और वो सामने देखिए दोस्तों पीछे है Taj Mahal. देखिए अब हम एंटर करते हुए और सामने आपको दिख गया होगा दुनिया के सात अजूबों में से एक the great Taj Mahal. Photography point है, आप ऐसे हाथ ऊपर करके फ़ोटो खिंचवा सकते हैं, ऐसा लगेगा कि आपने Taj Mahal पकड़ा हुआ है। और अब हम उधर जाएंगे दोस्तों, लेकिन ये व्यू देखिए आप कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। तो अब देखिए Taj Mahal के बिल्कुल पास आ चुका हूँ और पचास रुपए की टिकट में दोस्तों आप सिर्फ यहाँ नीचे कंपाउंड में घूम सकते हैं, ऊपर नहीं जा सकते। ऊपर जाना है तो आपको दो सौ रुपये की टिकट एक्स्ट्रा लेनी पड़ेगी ऊपर जाने के लिए। फ़िलहाल मैंने लिया तो मैं जाऊँगा ज़रूर ऊपर। ये है मॉस्क यानी कि मस्जिद यहाँ की, और ऐसा ही दोस्तों स्ट्रक्चर बिल्कुल इस Taj Mahal की बैक साइड पे यानी कि ऑपोजिट साइड पे भी ऐसा ही बनाया गया। लेकिन दोस्तों ये है यहाँ की मस्जिद, और ऐसे स्ट्रक्चर जो वहाँ बना है दूसरी साइड पे वो दोस्तों इसका रेप्लिका है, वो मस्जिद नहीं है। ये दोस्तों दोनों एक ही तरह से इसलिए बनाए गए थे ताकि ये अजीब ना लगे, एक साइड से, दोनों साइड से सेम लगे, तो इसलिए ये बनाए गए थे। अब हम दोस्तों और आगे चलते हैं। तो ये है पीछे यहाँ पे यमुना नदी, और यहाँ पे फॉग काफ़ी होती है सुबह के टाइम पे क्योंकि ठंड है अब। और उसके दोस्तों पीछे ही वहाँ पे पाँच छः किलोमीटर के डिस्टेंस पे आपको जाना पड़ेगा अगर आपको मेहताब बाग देखना है यहाँ का, तो आपको इस साइड ही जाना पड़ेगा। पीछे आप देख सकते हैं Taj Mahal का व्यू। वैसे दोस्तों Taj Mahal के सुबह ओपन होने का टाइम सनराइज़ पे है और शाम को ये बंद तब होता है जब सनसेट हो जाता है। दोस्तों फ्राइडे को Taj Mahal बंद होता है, तो फ्राइडे को आप लोग मत आइएगा। और Taj Mahal बनने में दोस्तों लगभग बाईस साल लगे थे और इसमें बीस हज़ार वर्कर्स ने काम किया था। तो Taj Mahal को आप चारों में से किसी भी साइड से देख लीजिए, ये आपको एक जैसा ही नज़र आएगा। ये एक पूरी सिमेट्रिकल इमारत है। फ्रेंड्स ये मैं आया था दूसरी साइड पे, ऐसी ही सेम स्ट्रक्चर दूसरी साइड पे भी था, लेकिन वो मॉस्क थी और ये दोस्तों उसका रेप्लिका बनाया गया ताकि दोनों साइड से एक जैसा लगे ये। और ये देखिए ये है Taj Mahal का व्यू। अभी हम ऊपर भी जाएंगे, लेकिन अभी थोड़ा और एक्सप्लोर कर लें, हम इसके अंदर चले जाएं। दोस्तों यहाँ पे लोग थोड़ा पानी गिराते हैं अच्छी फ़ोटोज़ लेने के लिए नीचे से। और ये देखिए यहाँ पे आप रील्स फ़ोटोज़ वगैरह ले सकते हैं, पानी गिरा के बहुत अच्छी फ़ोटो आएगी। मैं भी अभी क्लिक करने वाला हूँ यहाँ। यहाँ पे आप ऐसे फ़ोटो ले सकते हैं, एक बहुत ही अच्छा व्यू आएगा और रिफ्लेक्शन आएगी पूरी Taj Mahal की। ये देखिए मैंने भी यहाँ पे अभी बहुत सारी फ़ोटोज़ क्लिक की हैं, रील्स भी बनाई हैं। ये देखिए ये सब मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ यहाँ पे। हाँ जी फ्रेंड्स, तो मैं अब जा रहा हूँ ऊपर मौसोलियम की तरफ। लेकिन दोस्तों आप ऊपर आपको जाने से पहले ये फुट के लिए ख़रीदना पड़ेगा। आप अपनी चप्पल या शूज़ ऐसे नहीं लेके जा सकते, इसमें आपको शूज़ या चप्पल अपनी डालनी पड़ेगी, फिर चलना पड़ेगा। और ये देखिए कुछ ऐसा व्यू है सुबह का। और ये देखिए दोस्तों ये ऊपर वाला एरिया है यहाँ पे, जहाँ पे आप फोटोग्राफी वीडियोग्राफी थोड़ी बहुत कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए कितना सारा मार्बल लगा होगा ना इसको बनाने के लिए। और यहाँ पे देखिए यहाँ उर्दू में कुछ लिखा हुआ है, हालांकि हमें समझ नहीं आएगा। तो मीनार बनी हुई है, देखिए चार मीनारें बनी हुई है हर कॉर्नर पे। फ़िलहाल ये बंद है, ऊपर तो नहीं जा सकते।
और ये देखिए, आप किसी भी साइड से देख लीजिए Taj mahal को, आपको एक जैसा ही लगेगा ये। जी दोस्तों, तो मैं अब आ चुका हूँ ऊपर मौसोलियम वाली साइड पे। वैसे अंदर अभी मैं जाऊँगा, अंदर वीडियोग्राफी फोटोग्राफी वगैरह अलाउड नहीं है, यहाँ आप बाहर ही थोड़ी बहुत कर सकते हैं। इसके अंदर ही है दोस्तों शाहजहां और मुमताज़ की कब्र। आपको अगर अच्छे से Taj mahal घूमना है तो आपको डेढ़ या दो घंटे लग जाएंगे अगर आप मौसोलियम वगैरह भी घूमोगे, और जिसकी टिकट भी एक्स्ट्रा आपको देनी पड़ेगी। और मैं यही रिकमेंड करूंगा कि आप मॉर्निंग में आ जाइए, जितनी जल्दी हो सके आ जाइए, छः सात बजे के बीच में, ताकि आपको रश थोड़ा सा कम मिले। जैसे जैसे टाइम बढ़ता है रश बहुत ज़्यादा हो जाता है। यहाँ पे ग्यारह बारह बजे तो बहुत लंबी लंबी लाइनें लग जाती है। जैसे हम फोटोज़ वगैरह में, रील्स में आजकल और बचपन में देखते थे Taj mahal जाएंगे Taj mahal जाएंगे। मेरा ये फर्स्ट विजिट है Taj mahal का, आज से पहले मैं कभी नहीं आया हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं आगरा फोर्ट भी जाऊँगा, लेकिन पहले मैं होटल रूम में जाऊँगा, कुछ खाऊँगा पीऊँगा, क्योंकि सुबह से मैं कुछ खा पी के नहीं आया हूँ यहाँ पे। और फिर दोस्तों उसका एक अलग से व्लॉग शूट करूँगा मैं पूरा। और बाकी आप ये पीछे से देख सकते हैं यहाँ का व्यू। और पीछे दोस्तों इधर है यमुना नदी। चलिए दोस्तों फिर हम ये ऊपर वाला एरिया एक्सप्लोर करते हैं और उसके बाद अंदर आएंगे और फिर बाहर जो रह जाएगा वो एक्सप्लोर करेंगे और थोड़े से फैक्ट्स और मैं आपसे शेयर करूँगा। चलिए मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में। जी दोस्तों, तो मैं अंदर से होके आ गया हूँ। अंदर फोटोग्राफी वीडियोग्राफी अलाउड नहीं थी। आ, वैसे दोस्तों अंदर बस वो कब्रें ही थी शाहजहाँ और मुमताज़ की, मतलब उसके लिए ही दो सौ रुपये ये चार्ज कर रहे हैं। थोड़ा सा समझ में नहीं आया मुझे, मुझे लगा था कुछ ज़्यादा बड़ा होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ दो कब्रें ही हैं। I think थोड़ा कम करना चाहिए चार्ज, दो सौ रुपये थोड़ा सा ज़्यादा लगा मुझे। बट चलिए दोस्तों कोई नहीं, जो है अब देख चुके हैं हम अंदर से। अब हम चलते हैं नीचे की तरफ और देखते हैं क्या क्या है एक्सप्लोर करने के लिए। थोड़े से फैक्ट्स वगैरह भी मैं शेयर करूंगा और बाहर आपको दिखा भी दूंगा कि खाने पीने की शॉप्स वगैरह है या नहीं। चलिए मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में। आ, वैसे एक बात तो है दोस्तों, यहाँ पे देखिए ये डिज़ाइंस, ये डिज़ाइन बहुत ही अच्छे बने हुए हैं और ये जो मार्बल वर्क हुआ है ना यहाँ पे बहुत ही प्यारा हुआ है। ऐसा कहा जाता है कि ये जो मार्बल है मोस्टली राजस्थान वगैरह से आया था। और ये देखिए कितना ज़्यादा दिमाग लगा होगा, वो ऊपर देखिए डिज़ाइंस, बहुत ही प्यारा। अब हम दोस्तों चलते हैं यहाँ से नीचे मौसोलियम से। तो आपसे एक और फैक्ट्स मैं यहाँ का शेयर करता हूँ। ये जो आप चार देख रहे हैं मीनार सी बनी हुई है, ये दोस्तों आगे की तरफ टिल्टेड है, ये सीधी नहीं है, थोड़ी सी टेढ़ी है, आगे की तरफ टिल्टेड है। इसका रीज़न ये था दोस्तों कि अगर बाय चांस यहाँ पे अर्थक्वेक आए तो ये जो चारों मीनारें यहाँ पे बनी हुई है लंबी लंबी सी, ये आगे की तरफ गिर जाए, साइड में गिर जाए, जो बीच का वो स्ट्रक्चर है वो हार्म ना हो, कहीं उधर ना गिर जाए। तो ये रीज़न था ये चारों जो मीनारें हैं इसको टिल्टेड बनाने का। तो मैं जा रहा हूँ इस साइड। वैसे यहाँ पे आसपास बेंचेस वगैरह काफ़ी लगे हैं अगर आपने बैठने हैं, बाकी आप गार्डन के अंदर नहीं जा सकते हैं यहाँ पे। तो अब हम इसी साइड से चलते हैं, बाहर से वहाँ से एग्जिट करेंगे। और ये देखिए Taj mahal का व्यू एक बार फिर से। तो यहाँ पे ये वॉकिंग सी बनी हुई है बड़ी प्यारी सी, और ग्रीनरी देखिए कितनी है, और बीच में यहाँ फाउंटेन्स भी चल रहे हैं। वैसे दोस्तों ये जो Taj mahal का ये स्ट्रक्चर है ये लगभग तिहत्तर मीटर की ऊंचाई है दोस्तों इसकी।
और अब हम दोस्तों जाएंगे इधर, वहाँ पे दोस्तों फोटोग्राफी पॉइंट है, ऊपर चढ़ के आप अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ वगैरह खिंचवा सकते हैं। मैंने अभी एक बात नोट की, जब भी आप देखिए बैक कैमरे से रिकॉर्ड करेंगे ना वीडियोस, आपको इसमें नहीं नज़र आएगा, लेकिन आप अपने कैमरे में ज़रूर देखिएगा। जब भी आप अपनी वीडियोस बनाएंगे तो आपके फ़ोन की स्क्रीन पर थोड़ी थोड़ी रिफ्लेक्शन सी होगी। ये एक फैक्ट है। देखिए यहाँ पे मैं अभी चलते चलते वीडियो बना रहा था तो मैंने अभी सडनली देखा कि मेरे फ़ोन की स्क्रीन पे ना रिफ्लेक्शन सी पड़ रही है कोई। तो ये आप भी नोट करिएगा कि आपके फ़ोन पे पड़ती है या नहीं, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। है यहाँ पे यहाँ का फ़ोटोग्राफी जोन, यहाँ पे ऊपर आके आप फ़ोटोज़ वगैरह खिंचवा सकते हैं, पीछे का बैकग्राउंड पूरा आ जाएगा। और यहाँ पे देखिए कितने लोग यहाँ पे ग्रुप्स में सिंगल फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। आप वहाँ नीचे जाके भी खड़े हो सकते हैं फ़ोटो खिंचवाने के लिए, चाहे आप अपने फ़ोन से लीजिए चाहे कैमरा से लीजिए, बहुत बढ़िया फ़ोटोज़ आएंगी। और ये देखिए बहुत बढ़िया बना हुआ है ये एरिया। वैसे कपल्स वगैरह आके भी अपनी काफ़ी फ़ोटोज़ खिंचवाते हैं यहाँ पे, कोई ना हमारा टाइम भी आएगा। ये देखिए दोस्तों मैं एग्जिट करने लगा था और यहाँ पे क्राउड देखिए कितना ज़्यादा बढ़ चुका है अभी साढ़े नौ बजे। इसलिए मैं आपको कह रहा था कि आप जितना जल्दी मॉर्निंग में आएंगे उतना बढ़िया है, बाद में क्राउड बहुत ज़्यादा हो जाता है। ये देखिए कितना ज़्यादा रश हो चुका है, तो आपके फ़ायदे की बात ही कर रहा हूँ। आप मॉर्निंग में छः सात बजे तक आ जाइए, सनराइज़ के टाइम ओपन हो जाता है वैसे ये। और ये देख लीजिए एक बार आखिरी बार Taj mahal का लुक। दोस्तों तो मैं फाइनली Taj mahal से बाहर आ चुका हूँ। आज मैंने भी फाइनली देख ही लिया Taj mahal पहली बार और आपको भी एक्सप्लोर करवा दिया मैंने। इसके बाद दोस्तों मैं जाऊँगा थोड़ी देर में आगरा फोर्ट, वही कवर करूँगा क्योंकि आज का ही दिन था अपने पास और मुझे आज शाम तक पहुँचना भी है वापस नोएडा, तो एक ही फोर्ट कवर होगा। उसका दोस्तों मैं एक अलग से व्लॉग शूट करूँगा, थोड़े से फैक्ट्स मैं आपके साथ उसके भी शेयर करूँगा। बाकी एक बात है दोस्तों, अब गर्मी लगने लग गई है, दस को बज गए हैं, मॉर्निंग में बहुत ठंड थी यहाँ पे। बाकी दोस्तों जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपको दे दी Taj mahal के बारे में, टिकट प्राइसेस वगैरह भी बता दिए थे स्टार्टिंग में। आप ऑनलाइन बुक कर सकते हैं टिकट, वो सबसे बढ़िया मेथड है टाइम बचाने का यहाँ पे। और फ्रेंड्स जैसे ही आप बाहर आएंगे, मतलब आप एंट्री पे भी आप बाहर आएंगे तो आपको यहाँ पे खाने पीने के भी कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगी, कुछ शॉप्स है जैसे चाय स्नैक्स वगैरह आप ले सकते हैं और ए टी एम फैसिलिटी भी है यहाँ Taj mahal के बिल्कुल बाहर। बाकी दोस्तों अगर आप ऑफलाइन टिकट ले रहे हैं तो आप अपने साथ कैश ज़रूर कैरी कीजिएगा, वहाँ पे कार्ड्स वगैरह एक्सेप्ट नहीं करते, या फिर ऑनलाइन वाला मेथड आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों एक प्रो टिप मैं जो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा और मैंने अंदर भी आपको बताया था कि आप मॉर्निंग जितनी जल्दी आएंगे उतना ही आपका फ़ायदा है, क्योंकि बाद में बहुत रश हो जाता है। आ, मतलब बाद में फ़ोटोज़ लेने के लिए भी बहुत ज़्यादा मतलब परेशानी सी होती है क्योंकि क्राउड काफ़ी हो जाता है। तो आप जितनी जल्दी आएंगे उतना ही बढ़िया। बाकी दोस्तों आपको ये व्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मेरे सब्सक्राइबर्स की डिमांड थी कि भैया Taj mahal का रिव्यू करो, तो मैंने कर दिया। आप मुझे कमेंट में बताना और वीडियो को जितना हो सके दोस्तों शेयर कर देना, चैनल को भी कर लेना सब्सक्राइब। ये व्लॉग को अब हम यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको ये व्लॉग बढ़िया लगा होगा। Thank you so much guys for watching this vlog and stay safe.